हेलो दोस्तो हम इस वीडियो में फोरेड के बारे में बात करेंगे कि फोरेड किया है यह कीड ना सकें यह फंगिसाइड है इसका क्या उपयोग है इसको पसल में कब उपयोग किया जाता है और इसका फाइदा क्या रहता है यह हम इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तो जब आप सीट बोते हो तो उसका पंजे साइड का आप सीट रिमेन कर देते हो लेकिन कीड ना सका नहीं करते हो तो आपको कीड ना सक दोई का स्प्रे करना चाहिए इसलिके साथ में मैं आज फोरेड का फोरेड ये कीड ना सकें उसके बारे में मैं आपको वीडियो में बताऊंगा एक इंटने रेटर का अत्ता है और इसका आपको कब स्प्रे करना चाहिए इसका आप इस्प्रे करें या पानी के साथ दें यह भी मैं इस वीडियो में आपको चुरूर बताऊंगा दोस्तो वीडियो शुरू करने के पहले आपसे मेरी हाथ जोड़कर विंती है कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल बटन पर कलिक करके सब्सक्राइब कर दीजे और बेल बटन पर भी बटन दबा दीजे जिससे आप आने वाले हमारे नहीं नोटिपिकी सार रोजया ना देख सकते है चलिए दोस्तो आगे हम वीड लगना जीवर केपटान और अन्यत पंगिसअड़ो से आप इसका सप्रेख करी मलपसी ट्रीमेन करी देते हो लेकिन दोस्तो आप सोईंग करने के सोईंग कर देते हो तो उसके सोईंग होने के बाद आपका बीज पना दिन में या दस दिन में चमीन से बाहर निकल जाता है तो दोस्तो उसके पहले आपको पत्ता होना चाहिए कि जमीन के अंदर बहुत सारे कीट रहते हैं जो हमारे बीज को नुक्सान पहुंचाते हैं उसको उगने से पहले ही जमीन के अंदर खा जाते हैं तो यह फोरेट 10% CG है इसका आप उप्योग करें दोस्तो इसका बना नेम फोरोलिग है और यह एक केज़ी का आता है और इसकी रेड मार्केट में 70 रुबे है दोस्तो आपको सीड सोविंग करने के 15 दिन बाद आपको तेंगी के साथ और तेंगी में पानी के साथ फोरेट को डालना है और इसका स्प्रे करना है आपको दोस्तो अगर आप स्प्रे नहीं करोगे तो इसका रिजल्ट आपको नहीं मिलेगा दोस्तो अगर आप स्प्रे नहीं करते हो तो कीट आपके सीड को जमीन के अंदर ही पहले खा जाएंगे और वो बार नहीं आएगा दोस्तो और जब सबजी या मूपली की भी आप अभी गर्मी में कहती करते हो तो अभी जमी में नमी बहुत का मात्रा में रहती है और कीट बहुत ही ज़्यादा मात्रा में जमीन के अंदर पाए जाते हैं जो आपके सीड़ को बहुत नुक्सान पहुंचाते हैं अगर दोस्तो हम इस ये है, सबी फसलों में ये काम आता है दोस्तों, इसका उपयोग अगर देखा जाए तो आप इसका उपयोग आलू में, कपास में, मक्ये में, जुवार में और सबजी वर्गी फसलों में इसका उपयोग कर सकते हैं तर्बूच, खर्बूच और लोकी, ककड़ी सबी में इसका आप उपयोग कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों सिट बोने के 15 दिन बाद इसका उपयोग आपको हर फ़सल में करना होता है दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, कमेरो, शेयर जुरूर करे दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने किया हैं तो सब्सक्राइब भी कर दिजिए दोस्तों अगर आप मेरे से संप्रा करना चाते हैं तो मैं नमर दिस्किप्शन वोक्स में दे रहा हूँ तो आप वहाँ से लेकर मेरे से संप्रा कर सकते हैं तन्यवाद दोस्तों और यह से ही वीडियो देखने के लिए आप हमारे चेनल पर बनें